हलो एवरिवन मैं अंजू जांगिट प्रोजेक्ट डिरेक्टर टीम 360 की तरफ से आप सभी के सामने हाजिरू एक बार एक शांदार वीडियो के साथ में आज का जो हमारा वीडियो है वो बहुत खास है क्योंकि वो रिज एनलिसिस के जो ऑथराइजेशन सेंटर है जो महारास्टर में ओपन हुआ है उनके एक्सपिरियंस का मैं लेकर आई हूँ रिज एनलिसिस के काफी सरी स्कूल सेमिनार्स के वीडियो आप नोगों आपने देखेंगे बट यहां से जो लोग दो दुन का ट्रेनिंग ले जाने के बाद में अपनी स्कूल्स में इस फरुग्राम को करते हैं लेकिन उससे पहले दो दिन का training session किस तरह का होता है किस तरह से वो risk analysis की जानकारी के लिए company में contact रते है उन्हें कैसा response मिलता है तो वो सारा experience अब तक की journey जो है राजकुमार सर है महरास्टर से जो जैपूर office आचुके है दो दिन का training भी complete कर चुके बस देर है आपको experience शेयर करने की तो चलिए मुलाकात करते हैं सर से जोरदर तालियों के साथ में स्वागत किया जाए मैं राजकुमार उजय बापर है मैं यापर पहली बार आया तब इनिस सर से कॉंटक्टर के आचुका था उनके बाए उनसे जब मुलाकात होई तो उन्होंने मज़े तीम थी सिट के डिगरी के बारे में बता है जब मुझे बता है तो भरोसो नहीं था मुझे इस चीज़ पर मगर मैंने उन्हें प्रैक्टिकली करते हुआ देखा तब मुझे पता चला फिर मैं दो दिन पहले या पर इनके या ट्रेनिंग लेने आ गया, इनकी पूरी ट्रीम से मेरी मुलाकत हो गई, विपिल सर, विनिस सर और इनकी सारी टीम से, तो इन्होंने मुझे दो दिन के ट्रेनिंग में जो बच्चों को सिखाना चाहिए, वो सब कुछ मुझे सिखा दि इसलिए उन्होंने फैंचेसिस ओपर करनी शुरू कर दिये, अब आगे मैं यहां से चला जाओंगा और फांगली में जाकर फैंचेसिय ओपन करूंगा, उसके बद मेरे पास कोई और आ गया तो मैं भी उन्हें मिनिस्सर के पास भेजने वाला हूँ थैंक यू सो मच राजकुमार सर आपने अपना एक्सपेडियेंच शेयर किया और चलिए अब आप लोगों की मुलाकात कराएंगे टीम 360 के सभी टीम मेंबर से लेकिन सबसे पहले मैं आज हमारे नए टीम मेंबर से मुलाकात कराना चाहूंगी जिन्होंने अभी अभी करते हैं अभी आपको सपोर्ट की नीड हो आप मुझी तंपक कर सकते हैं मैं सपना से नी मार्केटिंग मेनेजर टीम 360 से आयो ही फ्रेंचाइज जी को बहुत-बहुत कॉंग्राचुलीशन्स देना चाहती हूं दो दिनका ट्रेनिंग शेशन इनका कंप्लीट हो गया है अब यह रैडी अपने प्लेस पे जाके वर्क स्टार्ट करने के लिए तो ज जाते जाते इने मैसेज में यही देना चाहूंगी कि अपने अपने गंलेसं कि शुल्वात करें नई वीजन के साथ में काम शुरुबात करऊंगे बहुत सारे वीजन अभी से लेके चलोगे तो घ्निंग करो काम को करना है को लीक त Pep itiv an Autos बाद में ex-cl damp करना है किस तरह से कां को करना है क्या उसका प्रणाम ऊसको तो चेक किया चाता है कि किस तरह से काम रिजल्ट क्या रहा और रियक्टिव रखती वह होता है कि जो बैठे बैठे या तो उसके माइंड में नेगिटिव थौट पहले आएंगे बाद में पॉजिटिव आएंगे तो जितने भी लोग इस वीडियो को देख हैं उन लोगों क मैं यही मैसेज देना चाहूंगी कि आप लोग भी कंपनी के सभी टीम मेंबर से संपर्क करें कांटक्ट करें कंपनी के एक्जुकेटिव से बातचीत करें और चोईस आपके हाथ में हैं कि आपको प्रैक्टिव बनके सफल बिजनेसमें मनना है या फिर रियक्टिव की तर करेंगे कि आई वी फैंचेजी को और शुब कामनाई दे टीम 360 की तरफ से साथ में आप लोगों के लिए एक मेसेज शेयर करें नमस्कार सभी लोगों को नमस्कार और अपनी मुझे मुझे मौका दिया बोलने के लिए और में अपनी बास स्टार्ट करूं से पहले में हमारे साथ मुझूद हैं महराश्टर से राजकुमार सर मैं इनको बहुत बढ़ाई देना चाहूंगा कि आपने कि इनिशेट किया इस चाहूंगा कि आपके लिए और जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं और रिजनालिसिस के बारे में विचार कर रहे हैं तो आप सब लोगों के लिए पूरा मार्केट ओपन और खुला है क्योंकि कुछ भी नहीं है रिजनालिसिस के सामने कोई कंपेटिशन है नहीं अभी जब कुछ नहीं है तो पूरा मारकेट आपका है और जैसा की राजकमार जी मोजहूद है महराष्ट थे पूरा महराष्ट इन के लिए वहां पे इस कंचेपको कोई नहीं जानता और जी जगे कोई जानता नहीं है वहां चुका हूं लेकिन मैं मैं मैंसेज देना चाहूंगा उसके लिए मैं कहना चाहूंगा अगर आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं और आप अपको बहुत जल्द ही मूँव हो जाना चाहिए रिजन आलेसिस की तरो देखें ग्यारा साल से हम लोग लंबी होती है जिसमें ह और सारे कंसेप्ट आप साथ कंसेप्ट करवाते हैं इस स्कूल के अंदर तो सकूल सेभी करी तो लगबग सब्सक्राइब 500 से ज्यादा स्कूल हम लोग कर चुके थे तो 11 साल का वास्ट एक्सपिरेंस साड़े 400 स्कूल का experience साड़े 700 फ्रेंचाइजी देने का experience और उससे पहले भी कई हम प्रोग्राम करते रहे हैं तो उनका experience प्लस हमारी इतनी सारी टीम मुझूद आप देख पारें इन सब का experience हमारे साथ में Mr. Diri Sharmaji जो company के CEO हैं founder है इनका experience है इनके seminar का experience है इतना experience जो है वो लेने के बाद में अगर हम लोग DMIT से switch करके और ridge analysis की तरह move कर रहे हैं और आपको भी एक इशारा कर रहे हैं आपको भी एक opportunity provide करने का प्रयास कर रहे हैं कि आप भी इस तरफ आई है अगर आप DMIT कर रहे हैं अभी आले इंडिया के अंदर लगबग 400 पिच्याण में लोग DMIT actively कर रहे हैं उसका एक इसा आप भी हो सकते हैं कि शायद उसमें आप भी हो और मैं आपको कहूंगा कि अगर आप तीना चार साल पांस साल से कर रहे है तो उससे far better है ridge analysis लेकिन मेरे कहने से कैसे मानेंगे आप तो हमने इसके लिए comparison का एक वीडियो जो कि आप उपर आई बटन में देख सकते हूँ कैसे 24 difference reason है differences है जो ridge analysis को DMIT से लाक बेटर far better बनाते हैं और ऐसे 18 technical reason है जो DMIT से ridge analysis को far better बनाते हैं यह दोनों वीडियो आपके समख्षे सामने आप आई बटन पर दिखाई दे रहे हैं आप जाके तुरन देख सकते हैं और decision ले सकते हैं कि DMIT से हमें कब ridge analysis होना है या नहीं होना है इसके अपर अविचार कर सकते हैं कर सकते हैं क्योंकि 11 साल के अनुभवी लोग अगर इदर मूब कर रहे हैं और आपको एक या दो साल होए रो सकता है नहीं अभी इसमें घुसे हूँ तो आप खुद देख सकते हैं जब इतना experience लेने के बाद अगर हम regional इसकी सब जा रहे हैं ताकि आपको आइडिया लगेगा आप डिसेजन ले सकते हैं लास में में यह कहना चाहूंगा कि जिन्दगी में वही विक्ति आगे बढ़ता है वह एक मूल मंत्र जबरदस्त है कि आप लाइफ में और गाडी में दोनों में रफ्तार तब पकड़ते हो लाइफ में और गा मुलाकात करेंगे नए मैसेंज नई फ्रेंशाजी एक्सपिरेंस के साथ किसी नए इंफ्रमेशन मैसेज के साथ सबी को थैंक यू बरेंट तैंक यू सो मच विनिट सर और चलिए अब आप सभी के मुलाकात कराते हैं मेंबर मैनेजिंग कमीटी से मिस्टर विपल शर्मा सर जो कि अभी अभी और इसे के काफे सरे स्कूल सेमिनर अपनी टीम के साथ में करके आये जैसे PMS स्कूल जो है लखनव से साथ में दून पबलिक स्कूल में यूपी में प्रोग्राम हुआ है तो चलिए इनसे भी जानते हैं हमारे आईवी प्रेंशेजी को क्या मैसेश देना तो आप सभी को बहुत बहुत शुब काम नहीं बदाई और सबसे ज़्यादा बदाई हमारे राजकुमार जी को क्योंकि वह महराश्ट्र से इनिशेटिव लेकर यहां पर आए हैं इनिशेटिव और प्रोयक्टिवनेस का भी जिकर कर रही थी मैं यह बहुत बड़ी बात है इसका डिफरेंस समझना जरूरी है कि इनिशेटिव बहुत लोग लेना ही कापके नहीं उसे काम को पूरा भी करना होता है कि excitement में yes we can do this करके चलतो पड़ें और फिर अपने उसका को करें नहीं वह पूरा नहीं हो वह बेकार है फिर ना करें समान है तो इनिशेटिव लिया इन्होंने और अब वह प्रोयक्टिवली इसकाम को कर रहे हैं या करेंगे आगे लेके उसकी बहुत-बहुत बदाई और हमारा सपोर्ट करते हैं और बहुत लोग हमारे को फोन भी करते हैं इस चीज के लिए और क्या करते हैं फोन एक लाग साथ हजार रुपे टीम से 60 ले रहे हैं तो एक साथ की क्या जूरूत है तो मैं आपको इसके लिए बहुत छोटी सी जो कल में एक वीडियो देखा बहुत इंट्रस्टि सेट परेशान चेंतित की इसको ठीक कैसे करें लोग उने बहुत पता किया कि कोई एक आदमी है जानकार जो करता तो है लेकिन थोड़ा अडियल है वह आसानी से हाथ आते नहीं है और वह आ जाता है तो वह मन मने तरीके से करता है फिर चार्जेज भी उनके हिसाब के होते ह सब्सक्राइब करता है तुम बुला लो इसको एक बार देख लेते हैं और काम तो करवा नहीं है सारा काम अटका पड़ा है बहुत लोस हो रहा है तो उसको बुलाते है वो आदमी आता है दुबला पतला सो कोई बहुत ज़्यादा ऐसा उसको देखके लगता नहीं कि यह थोका और आप चालू करो चालू हो गई मशीन और बगेर किसी दिक्कत के तो नहीं का हाँ चार्जेज किते हुए तो उसने बुले 2,000 रुपे बहुत बीस रुपे काम है तीन हतोड़ी नहीं ठोकी है तो भई उसने का मैंने हतोड़ी नहीं ठोकी है मेरे को यह पता है कहा ठोकनी है कितनी बार ठोकनी है कि मैं ज़्यादा तेज मार दूँगा तो तुम्हारे यह अडंगे तूट जाएगा तो कितनी बार ठोकनी है कि वो तीन बारी और किस जगे मारनी है यह भी पता होना चाहिए तियार से मारना यह जरूरी है यह गदा लगा देता तो तुम्ह सारी चीज की जानकरी team 360 के पास है। तो फिर दूनिया जामें बहुत लोग देते हैं, तो फिर क्यों सफ़ल नहीं हो पर है? क्यों क्योंकि उनको यह नहीं पता है कि किस को देना है? कैसे ठोकनी है? कैसे बात करनी है? कैसे school approach करनी है? कैसे coaching कोचिंग इस्टुटिन में जाना है कैसे बिजनस लेके आना है और बात करते हैं क्या-क्या चीज़े शेयर करनी है यह सारी चीज़ और क्या चीज़े नहीं शेयर करनी है यह भी टीम मार लिया उदर मार लिया हतोड़ी केवल दो बार मारी आपने कील पर फिर एक्सपेक्टर तो कील अंदर दस जाए वैसा पी स्कूल एक बार अपने टच कर ली दूसरी स्कूल टच कर ली और आपको ग्रोथ नजर नहीं आ रही है तो लगातर 15-20 स्कूल करो वही यह नहीं कि स्कूल करके उदर दर जाकना शुरू कर दिया कि वह तो यह नहीं कर रहा है उनका यह हो गया वहां से ग्रोथ नहीं आ रही हम तो बहुत प्रयास करें कोई प्रयास नहीं किया आपने कम से कम 15-20 स्कूल करो एक ही कील पर दस बार ठोकोगे तब वह कील शेद में गुसेगी ह हम वह कारे तो करते हैं थोड़ा बहुत करते हैं और बाकी इदर उदर की चीज़े जादा करते हैं इसलिए ग्रोथ नहीं आती है और यहीं चीज हम आपको बार-बार मेसेज दे रहें अभी विनीच सर ने भी जिकर किया हम गैर बदलने का टाइम है तो भैसाब कब क्या औ लेना चाते हैं आई बटन पर विनीच सर ने बताया है वो चोईस डिफरेंसेज देख लो कि बाइसाब दस साल पहले की डियमाइटी और आज की रिस अनालिसिस में क्या अंतर है और जाहिर सी बात है हर कोई अपडेटेट प्रड़क लेना चाहता है आप में से कौन है जो नोकिया घ्रा सुन लेना चाहेगा सब आई फोण लेना चाहेगा नहीं सब अम तो नोकिया घ्रा सो से ही जो है이죠 है bet to not चाहते हैं Nokia 1100 से इंस्टाग्राम करना चाहते हैं उसमें फीचर ही नहीं है आप लिने पढ़ेंगे आज के फोन तभी वो फीचर उसमें अप्लोड हो पाएंगे रिकाम हो पाएगा So we wish you all the best आज के इसाब से चलो और हतोरी टाइम पर और सही जगे मारना सिखो धन्यवाद Thank you so much sir चलिए अब मुलाकात कराते हैं Member Managing Committee से Mr. D.D. शर्मा सर से जो की company के CEO है और ये एक enthusiastic personality है जिसकी वज़े से पूरी Team 360 में आपको जोश और जनून देखने को मिलता है हम इतने तेजी से काम कर पाते हैं तो इनी के आशिरवाद से चलिए जोड़दार तालियों से सर का स्वागत करते हैं और सर से request करते हैं कि आप लोगों के लिए अपना एक message share करें मैं डिडी सर्मा चेर्मेन इंडिशियो टीम सबसे पहले तो मैं राजकुमार जे का एक बार करतल बनी से फिर्श चाहता हूंगा कि उन्होंने एक अच्छी सुवाद्ध दूसरी बात यह है कि अंजु का भी मैं अभिवादन करना चाहूंगा इन्होंने मुझे बोलने का मुका दिया है अंजली मैं ने बहुत अच्छी बात कई प्रो एक्टिव मैं यह चाहता हूं कि आपके जबान से यह सब्द निकले है निकले तो सही जीवन में भी उतर जाएंगे पर एक बार निकले तो सही नहीं तो घर ग्रस्ती से ही दिमाग में दूसरी चीज सबी का मैं आर्दिक अभी नंदन करता हूं कि इस टीम के अंदर और बाकि वो हमारे जो फ्रेंचाइजी करीवन 700 लोग मेरी जो भी आवाज को सुन रहे हैं जो नहीं सुन रहे हैं उन सबी का मैं आर्दिक अभी नंदन करता हूं और मैं यह निवेदन करना चाहता हूं कि क कोई भी कमपनी है 오늘은 या सबसे महद्दवर्णूत है अगर कोई कमपनी ग्रोथ नहीं कर रही यह किसी कमपनी पास वीजन नहीं तो वह खत्म हो जाएगे जिसके पास vision नहीं है वो victimized है, वो अपने को ये समझेगा कि मैं तो प्रताडित हो गया, मैं तो आतंकित हो गया मैं तो दुखी हो गया, मैं तो जख्मी हो गया, मैं तो बरबाद हो गया, शिकार हो गया इसलिए vision रखने ही जरूरा ही है अंजली मेहम वन अभी कहा कि vision बना के करिए इसलिए हर चीज की दो लेवल पर रचना होती है पहली कहलाती है कालपनिक और दूसरी कहलाती है यतार्त कालपनिक का मतलब जो आप यानि भविष्य की कलपनाई करते हैं कि मुझे 10 लाग रुपए मैंने के कमाना, मुझे अच्छी साधी करना, मुझे अच्छी पोश्ट प्राप्त करना, यह सब जो है, यह प्रतम रचनाई कहलाती है, वीजन कहलाती है जो सपने जिन पर काम किया जा सके जिनकी तितियां तैया हो जाए वो वीजन कहलाती है तो वीजन आप बना लीजिए टीम 360 ने वीजन बनाया और वीजन बनाने से जो जो कदम टीम 360 ने उठाए उनकी और आप गोर कीजिए 2012 में हमने company का registration करवाया incorporation करवाया उसके बाद हमने school में काम किया और ततकाल ही हमें बहुत अच्छे परिणाम भी मिले और मेरे को team 360 की और Daytona Beach USA में Florida USA में मेरे को gold star award से सम्मानित किया गया उसके बाद हमने जो है school के अंदर को बहुत school में काम किया उसके बाद franchise यहां देनी आरम की second चरह नबारा franchise यह नि ग्रोथ पहले आरम किया school में फिर हमने ग्रोथ की franchise यहां देना आरम की franchise यहों के बाद में हमने जो है कुछ books लिखवाई कि लोग जब तक books नहीं लिखेंगे तो आने वाले जमाने में भूल जाएंगे बगवान राम को क्यों याद गरते हैं लोग क्योंकि रामाइंड लिखी भी है चाए वालमी की ने लिखी और चाए तुलसिदास जी ने लिखी अगर यह लोग नहीं लिखते हैं तो राम को कौन जानता किसको मालूम है अपने भी बहुत परदादा दादा थे और सब चले गए ना कौन याद है पर जो किताबों में छप जाते हैं लिखी जाते हैं वो चीजे याद रहती है तो हमने बारा books लिखवाई ताकि team 360 से संबंदित लोग franchise को अच्छी तरह से जाने जब कभी जरूरत परो इन किताबों का सहयोग लेवे और यह सारी किताबे हमारी Amazon Flipkart आदी पर उपलब्द भी है आप उनको ले सकते हैं हमने इस से कोई ज़्यादा आर्थिकलाब नहीं वा लेकिन team 360 को एक जबरदस आधार बने में बनियाद बनाने में सहयोग मिला और उस बनियाद का प्रिणाम यह है जो अभी विपुल सर और विनीद सर कर रहे हैं कि हमने DMIT का एक improved version जो है वो आपके सामने रखा है और अब आगे क्या करने जा रहे हैं क्योंकि आगे क्या करने जा रहे हैं वो सबसे ज़्यदा महत्व पुर्ण है वो यह है कि अभी हम तीन देशों के अंदर आबू धाभी USA में फ्लोरिडा और आस्टेलिया में मेल बॉर्ड इन तीनों जगाओं पर हम जल्द ही पर इसकी पहचान है इसकी साख है इसके लोग इंटरनेशनल लेवल पर यह कंपनी कोंट्रिब्यूट कर रही है इसी के साथ आप सभी को धन्यवाद थेंक्यू सो मच सर और थेंक्यू सो मच आप सभी खा आप लोग हमारे इतने वीडियोज पसंद करते हैं और साथ ही हमारी फ्रेंचाइजी को भी बहुत-बहुत धन्यवाद कि वो यहाँ पर आये दो दिन की ट्रेनिंग उन्होंने लिए और अब यहाँ से जाने वाले हैं टीम 360 के पूरे परिवार के तरफ से बहुत-बहुत भदाई हो साथ में उनकी उज्वल भविशे के हम लोग कामना करते हैं उनको सपोर्ट की जहाँ ज़रत रहेगी टीम 360 उनके साथ में हैं चलिए फ्रेंड्स अब आप लोगों से विदाई लेते हैं दुबारा मुलाकात होगे एक नए वीडियो में नए एक्सपीरियंस के साथ में तब तक के लिए थैंक्यू सो मच